हाई फिरेंड्स आज हम बात करने वाले हैं एक्टिव फईजी के न्यू फिचर्स के बारे में सो आप देख रहे हैं सेडवाइज मेरा नाम है समीर सो लेश टार्ट अबाउट सब्सक्राइब कीजिए ये सडवाइज चैनल को और बेल आइकन को दबाएए लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियोस सबसे फ़ेले देखने के लिए तो आक्टिव फईजी में आपको इससरी का लुक देखने को मिलेगा आपको सामने का जो हेडलेट बल्प है वो एलेडी होगा और आपका जो मेटर है उसमें आपको एलेडी नहीं मिलने वाला है डिश्टल मेटर नहीं मिलने वाला है पुराना मेटर है आपको मिलेगा अगर से आपको इसमें डिश्टल मेटर लगाना चाते हैं तो उसके लिए आपको 4000 अलग से पे करने पड़ेंगे तो चले अब हम इसके lock system को देख लेते हैं आपको बानट में से lock हटाया गया है और आपको main lock में seat opening का lock दिया गया है तो हम इसके सुचेस के ओपर बात करें तो सुचेस जो है पुरान नहीं normal है रेट शेट का जो base 4 होने के वाज़े से आपको headlight का सुच निकाला गया है तो चले अब हम इसके finally पूरे look को देख लेते हैं तो आप देख सकते हैं यह रही active of 5G का look तो अब इसके logo के बारे में बात करें तो logo में कुछ भी changes नहीं दिया गया है आपको जो 4G लिखा रहता था वहां पे आपको 5G लिखा रहेगा तो left side के बारे में हम बात करें तो आपको HGTBS4 लिखा होगा उपर की side में आपको active of 5G लिखा होगा तो अब हमसके सामे की side में बात करें तो Honda का sticker ही होगा बस आपको इसमे LED white color की जलेगी एकदम full bright 5G में आपको यह new system निकाला गया है तो आप देख सकते हैं इसका full look active of 5G का तो चलिए अब हम इसके extra fitting को buy कर लेते हैं तो सबसे पहले आपको इस putrash को buy करना होगा active of 5G में और इसमें 2 bolt लगे जाते हैं आपको तो चलिए मैं आपको इस bolt को दिखा देता हूँ तो यह रहे इसके extra fitting यह जो है टैलाम की extra fitting है back seat में fit होने वाले extra fitting तो चलिए हम इसके bumper को भी दिखा देता हूँ मैं आपको इस तरीके का इसका bumper आता है active of 5G का तो इसमें आपको दो fitting देते हैं और यहां पर fit होगा और दूसरा और यहां पर fit होगा तो उस seat में भी same होगा आपको तो चलिए मैं इस piece को आपको रख कर दिखा रहता हूँ इस तरीके से यह piece है fit होती है आपको आपकी bike में तो यह सामने की extra fitting है mudguard की safety के लिए तो आप देख सकते हैं इस तरीके का आपको होगा तो यह जो है left side की extra fitting है जो आपको active of 5G में लगेगी आपको उसमें बस active हा लिखा रहेगा यह जो है left side की extra fitting है अगर साब की bike गिरती है तो भी इसमें इसकाचस नहीं आएंगे और आपको stand by करना होगा सेडी stand उसके साथ मैंने बाइक किया है एक buzzer को यह T का buzzer है यह और इसमें आपको कुछ मैंने star के सुरूज और washer को बाइक किया है ताकि मैं इसको fitting proper TK से fit कर सकूँ और उसके साथ मैंने एक grip cover बाइक किया है इसके virginal grip cover सेफटी से रहे इस वज़े से तो अब हम इसके साथ मैंने बाइक किया wheel के show nut को wheel में लगते हैं यह nut तो चलिए अब हम इसको fit कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं आप बाइक के पास हम आ चुके हैं तो इसके lock के बारे में आपको बता जाता हूं आपको आपका जो सुच है ना on में open होगा ना half में open होगा आपको बस यहां पे seat करके लिखा होगा seat के आपको रखना होगा उसके बाद में आपको उस सुच को प्रस करना होगा open करती है आपकी seat open हो जाएगी तो आप देख सकते हैं उपन हो चुकी है तो मैंने extra fitting को fit कर दिया है मेरी bike में अगर से आप extra fitting का video देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे comment कर दिजे का मैं उसका replay कर दूँगा या फिर next time मैं आपको इसका video proper position के से बना कर दे दूँगा तो इस video को अच्छा रोक स्पैंस आएका तो मैं इंशालला जरूर इसका extra fitting का video बनाऊगा वीडियो को ज़रूर से like करना होगा आपको वीडियो को share करना होगा अगर से आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो हमारे चैनल को subscribe कर दिजे और साथ में bell icon को भी दबा दीजे आपका कोई भी सवाल हो तो मुझे नीचे comment कर दीजेगा जरूर से मैं उसका replay इंशालला कर दूँगा तो तक लिए take care bye bye कुदा आफिस मिलते हैं अगले वीडियो में